हेलो फ्रेंट्स आज हम बात करेंगे दो इंपोर्टेंट टोपिक के उपर फर्स्ट है हमारा एक्कोनोमिक्स एक्टिविडिस क्या होती है और दूसरा है हमारा नोन एक्कोनोमिक्स एक्टिविडिस क्या होती है तो सबसे बेले हम बात करेंगे एक्कोनोमिक्स एक्टिविड समझते हैं और वो क्या होती है economics activities जैसे कि एक लेकर समझते हैं जैसे कि एक टीचर है वो इसकुल में पढ़ा रहा है और उसके बदले में वो क्या चार्ज कर रहा है सेलेरी तो यह क्या है यह economics activities है और एक टोक्टर है वो अपना प्रोफेशन चला रहा है और वो अपना क्लिनिक खोलकर बेटा है और उसको पेशन्ट आते हैं और उन्हें वो देखता है फिस चार्ज करता है यह भी क्या है यह भी एक economics activities है इसी के साथ हम सिखेंगे non economics activities ध्यान कि यहां एक डोक्टर है वो अपने ही बेटे को इलाज कर रहा है और उसके बेटे से तो वो पेशा नहीं मिलेगा यानि कि तो वाक रहा है जो हम कर रहे हैं बट उसके बदले में हमें पेशा नहीं मिला जैसे की charity हो गया यह सारी सारी activities क्या है यह कौन से कहलाती है यह non economics activities कह मिलाती है अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक किजे शेर किजे सब्सक्राइब किजे थैंक्यू